हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि अपन ने बंगाल की खाड़ी की ओर जल ले जाने वाली नदियों को चार नदी तंत्रों में विभाजित किया था। चंबल नदी तंत्र, बनास नदी तंत्र, बाणगंगा नदी तंत्र और गंभीर नदी तंत्र। तो स्टूडेंट्स, अपन ने चंबल नदी तंत्र और बनास नदी तंत्र का अध्ययन कर लिया और उसका रिवीजन भी कर लिया। अब इस वीडियो के अंदर हम जो हमारे दो नदी तंत्र बचे हैं बंगाल की खाड़ी की ओर जल ले जाने वाली नदियों के, बाणगंगा नदी तंत्र और वह गंभीर नदी तंत्र का अपन अध्ययन करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले हम पढ़ेंगे बाणगंगा नदी तंत्र के बारे में। तो एक खास बात इस नदी तंत्र की क्या है स्टूडेंट, कि बाणगंगा नदी तंत्र में केवल बाणगंगा नदी ही समाहित है, क्योंकि इसकी कोई सहायक नदी नहीं है। जैसे चंबल नदी तंत्र में अपन लोगों ने चंबल व उसकी सहायक नदियों को समाहित किया, बनास नदी तंत्र में अपन ने बनास व उसकी सहायक नदियों को समाहित किया, लेकिन बाणगंगा नदी तंत्र में केवल बाणगंगा नदी ही क्या है, समाहित है, इसकी कोई सहायक नदी नहीं है। तो इस नदी तंत्र में केवल हम बाणगंगा नदी के बारे में ही पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट शुरू करते हैं बाणगंगा नदी। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया है स्टूडेंट, एक डायग्राम बनाने का प्रयास किया है आपको समझाने के लिए। तो ये बाणगंगा नदी है, तो इसका अध्ययन हम करते हैं। तो सबसे पहले तो हम बाणगंगा नदी के बारे में ये जानेंगे कि इसे अन्य किन नामों से पुकारा जाता है। इसे अर्जुन की गंगा, इसे अर्जुन की गंगा व रुंडित नदी के नाम से, रुंडित नदी के नाम से भी जाना जाता है, के नाम से भी जाना जाता है। तो सबसे पहले तो स्टूडेंट हमको ये ध्यान रखना है कि इस नदी के अन्य नाम क्या हैं। ये एग्जाम में हमसे पूछ लिए जाते हैं कि बाणगंगा नदी को अर्जुन की गंगा व रुंडित नदी के नाम से जाना जाता है। उसके बाद दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इस नदी के किनारे, इस नदी के किनारे जयपुर में इस नदी के किनारे जयपुर में प्राचीन सभ्यता स्थल, प्राचीन सभ्यता स्थल बैराट अवस्थित है। तो इस नदी के किनारे कौन सा सभ्यता स्थल अवस्थित है स्टूडेंट? बैराट सभ्यता स्थल जो है वो इस नदी के किनारे अवस्थित है। तो ये दो बातें तो आपको बाणगंगा नदी के बारे में याद रखनी है कि इस नदी को अर्जुन की गंगा व रुंडित नदी के नाम से जाना जाता है और इस नदी के किनारे जयपुर में प्राचीन सभ्यता स्थल बैराट क्या है, अवस्थित है। इस नदी की कुल लंबाई, तीसरी बात स्टूडेंट, इस नदी की कुल लंबाई, इस नदी की कुल लंबाई 380 किलोमीटर है। तो स्टूडेंट अपन ने पढ़ा था बनास की 480 है और इसकी कितनी है, 380 है। चंबल नदी जो यमुना में मिलती है उसकी 966 किलोमीटर या 965 किलोमीटर अपन ने पढ़ा। तो स्टूडेंट याद रखना है कि भाई चंबल नदी भी यमुना में मिलती है, जो gambhir nadi अपन पढ़ेंगे वह भी यमुना में मिलती है और बाणगंगा नदी भी यमुना में मिलती है और बनास जो है वो चंबल में मिल जाती है, ये अपन पढ़ ही चुके हैं स्टूडेंट। तो आपको यहाँ पर ये बात याद रखनी है कि भाई इसे अर्जुन की गंगा, रुंडित नदी, जैसे चंबल नदी को अपन क्या कहते हैं, आ, कामधेनु, चर्मणवती, वाटर वाटर सफारी, नित्य वाहिनी, बारहमासी, और बनास को अपन किन नामों से पुकारते हैं, वन की आशा, वर्णाशा, वशिष्ठी, ठीक है ना। उसी तरह से बाणगंगा नदी को अर्जुन की गंगा व रुंडित नदी के नाम से जाना जाता है। <clears throat> इस नदी के किनारे जयपुर में कौन सा सभ्यता स्थल है? बैराट सभ्यता स्थल जो है वो अवस्थित है। जैसे अपन ने कोठारी नदी पर पढ़ा था बागोर की सभ्यता, आयड़ नदी या बेड़च नदी के ऊपर अपन ने पढ़ा था आहड़ सभ्यता, बालाथल सभ्यता और नगरी सभ्यता, बनास नदी के ऊपर गिलुंड सभ्यता। तो उसी तरह अपन को ध्यान रखना है कि <coughs> सॉरी स्टूडेंट, उसी तरह अपन को ध्यान रखना है कि बाणगंगा नदी पर कौन सी सभ्यता, बैराट की सभ्यता क्या है, अवस्थित है। और इसकी कुल लंबाई कितनी है, 380 किलोमीटर है। और बनास की कितनी है, 480 किलोमीटर है। अब हम बात करते हैं इसके प्रवाह क्षेत्र के बारे में। भाई ये तीन बातें तो हमको ध्यान रखनी है। अब हम बाणगंगा नदी के प्रवाह क्षेत्र को समझते हैं। तो इस नदी का उद्गम, इस नदी का उद्गम कहाँ से होता है? इस नदी का उद्गम जयपुर में बैराट की पहाड़ियों से होता है। उद्गम स्थल ध्यान रखना है स्टूडेंट, बैराट की पहाड़ियों से होता है। तो इसका उद्गम स्थल जयपुर ही है स्टूडेंट, और बैराट की पहाड़ियों से ही इसका उद्गम होता है। और इस नदी के किनारे प्राचीन काल में बैराट सभ्यता ही क्या हुई, विकसित हुई। तो इसका उद्गम कहाँ से होता है, बैराट की पहाड़ियों से होता है। जयपुर में इस नदी पर, जयपुर में इस नदी पर जमवा रामगढ़ बांध, जमवा रामगढ़ बांध बनाया गया है। जमवा रामगढ़ बांध बनाया गया है। तो जयपुर में इस नदी पर स्टूडेंट कौन सा बांध है, जमवा रामगढ़ बांध है। पहले जयपुर को जलापूर्ति इसी बांध से की जाती थी, परंतु वर्तमान समय में जयपुर को जलापूर्ति बीसलपुर बांध से की जाती है। ये अपन ने पढ़ा है स्टूडेंट। तो बीसलपुर बांध से टोंक, अजमेर, जयपुर, है ना, तो इनको क्या की जाती है, जलापूर्ति की जाती है। तो पहले जयपुर को जलापूर्ति किस बांध से की जाती थी, जमवा रामगढ़ बांध से की जाती थी। और ये किस नदी पर बना है, बाणगंगा नदी पर ही बना है जयपुर जिले में। जयपुर से यह नदी, जयपुर से यह नदी, जयपुर से यह नदी दौसा में प्रवेश कर, दौसा में प्रवेश कर वैर नामक स्थान से, वैर नामक स्थान से भरतपुर में प्रवेश करती है। वैर नामक स्थान से भरतपुर में प्रवेश करती है। तो इसका भरतपुर में प्रवेश कहाँ से होता है? वैर नामक स्थान से होता है। तो इस नदी का जो प्रवाह क्षेत्र है स्टूडेंट वो तीन जिलों में है। भाई जयपुर में इस नदी का क्या होता है? उद्गम होता है। जयपुर से ये नदी प्रवेश करती है दौसा में, और दौसा के वैर नामक स्थान से यह नदी कहाँ पर प्रवेश करती है? सॉरी, भरतपुर के, भरतपुर में प्रवेश करती है। तो जयपुर से ये नदी आती है दौसा जिले में, और फिर वैर नामक स्थान से ये भरतपुर जिले में क्या करती है? प्रवेश करती है। भरतपुर में इस नदी पर, ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, इसको ध्यान रखना, ये क्वेश्चन पूछा हुआ भी है। भरतपुर में इस नदी पर अजान बांध बनाया गया है। अजान बांध, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट ये। जयपुर में इस नदी पर कौन सा बांध? अजान बांध बनाया गया है। इस बांध से, इस बांध से घना पक्षी अभ्यारण्य, जो केवला देव है स्टूडेंट, घना पक्षी अभ्यारण्य ये राष्ट्रीय अभ्यारण्य है। घना पक्षी अभ्यारण्य को जलापूर्ति की जाती है। तो ये क्वेश्चन आया हुआ है कि भाई घना पक्षी अभ्यारण्य या केवलादेव घना पक्षी विहार जो है उसे किस बांध से जलापूर्ति की जाती है? तो अजान बांध से। तो घना पक्षी अभ्यारण्य को जलापूर्ति की जाती है। जयपुर भरतपुर से यह नदी, भरतपुर से यह नदी उत्तर प्रदेश के आगरा में प्रवेश कर फतेहाबाद नामक स्थान पर, फतेहाबाद नामक स्थान पर यमुना में मिल जाती है, यमुना में मिल जाती है।
तो स्टूडेंट ये इसका पूरा प्रवाह क्षेत्र हो गया। ये यमुना में कहाँ पर मिलती है? आगरा के फतेहाबाद नामक स्थान पर ये यमुना में मिल जाती है। परंतु स्टूडेंट आपको एक बात ध्यान रखनी है कि वर्तमान में यह नदी जो है ये यमुना में नहीं मिलती, ठीक है ना। ये भरतपुर के अंदर ही क्या होती है, भरतपुर के मैदान में ही विलुप्त हो जाती है और <clears throat> वर्तमान में इसका यह यमुना नदी के अंदर नहीं मिलती है, इसलिए इस नदी को रुंडित नदी भी कहा जाता है। और ये एक प्रकार से आंतरिक प्रवाह की ही एक नदी है। पहले तो यह नदी जो है यमुना में मिलती थी, लेकिन यमुना के पूर्व में खिसक जाने के कारण वर्तमान में यह नदी जो है यमुना में नहीं मिलती, ये भरतपुर के मैदान में ही विलुप्त हो जाती है, इसीलिए इसे रुंडित नदी भी कहा जाता है। और वर्तमान में यह आंतरिक प्रवाह की ही एक नदी है। तो इसमें कुछ चेंज आया है स्टूडेंट, इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिएगा। हालांकि अपन इसे बंगाल की खाड़ी की ओर जल ले जाने वाली नदियों के अंतर्गत पढ़ रहे हैं, लेकिन वर्तमान के अंदर इसका जल जो है यमुना में नहीं मिलता, यह भरतपुर के मैदान में ही विलुप्त हो जाती है, इसलिए इसे रुंडित नदी भी कहा जाता है। और एक प्रकार से यह आंतरिक प्रवाह की ही एक नदी है। तो इसको अपन एक बार फिर रिवाइज कर लेते हैं कि भाई बाणगंगा नदी तंत्र के अंदर केवल एकमात्र बाणगंगा नदी ही समाहित है, क्योंकि इसकी कोई सहायक नदी नहीं है। और इस नदी के अन्य नाम क्या है? इसे अर्जुन की गंगा और रुंडित नदी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इस नदी के किनारे जयपुर में कौन सा सभ्यता स्थल विकसित हुआ स्टूडेंट? बैराट। बैराट क्या हुआ? विकसित हुआ। तो बैराट सभ्यता स्थल किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो बाणगंगा नदी के किनारे। और इस नदी की कुल लंबाई कितनी है? 380 किलोमीटर, बनास से 100 किलोमीटर कम। बनास की 480 है और बाणगंगा की लंबाई है 380 किलोमीटर। अब इस नदी के प्रवाह क्षेत्र को समझें तो इसका उद्गम जो है जयपुर में बैराट की पहाड़ियों से होता है। जयपुर में इस नदी के ऊपर कौन सा बांध? जमवा रामगढ़ बांध बनवाया गया है। और पहले जयपुर को जलापूर्ति जमवा रामगढ़ बांध से ही की जाती थी, लेकिन वर्तमान में बीसलपुर बांध से की जा रही है। जयपुर से ये नदी दौसा में प्रवाहित होती है और वैर नामक स्थान से भरतपुर में प्रवेश करती है। भरतपुर में इस नदी के ऊपर कौन सा बांध बनाया गया है? अजान बांध। और अजान बांध से घना पक्षी अभ्यारण्य को जलापूर्ति की जाती है। और फिर भरतपुर से ये नदी उत्तर प्रदेश के आगरा में प्रवेश कर फतेहाबाद नामक स्थान पर यमुना में मिल जाती है। तो लेकिन वर्तमान में यह जो है <clears throat> भरतपुर के मैदान में ही विलुप्त हो जाती है, इसीलिए इसे अपन रुंडित नदी कहते हैं। और ये एक तरीके से आंतरिक प्रवाह की क्या है, नदी है। अब स्टूडेंट हम बात करते हैं गंभीर नदी तंत्र के बारे में। तो स्टूडेंट अब हम बात करते हैं गंभीर नदी तंत्र की। गंभीर नदी तंत्र के अंदर गंभीर एक स्टूडेंट गंभीरी नदी है, वो बेड़च की बेड़च में आके मिलती है और गंभीरी और बेड़च के संगम पर चित्तौड़गढ़ दुर्ग है। तो आप ध्यान रखिएगा वो गंभीरी नदी है और ये gambhir nadi है, तो दोनों में क्या है, फर्क है स्टूडेंट, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो गंभीरी नदी तंत्र में गंभीर व इसकी सहायक नदी पार्वती को सम्मिलित किया जाता है। अब पार्वती में आप सोचेंगे एमपी वाली पार्वती जो राजस्थान और मध्य प्रदेश के मध्य दो बार सीमा बनाती है, स्टूडेंट वो नदी नहीं, इस पार्वती नदी का जो उद्गम है करौली जिले से होता है, तो ये दूसरी है। तो यहाँ पर ये दोनों नाम ही कंफ्यूज करने वाले हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि गंभीरी अलग है और gambhir nadi अलग है। और ये जो पार्वती जो गंभीरी की सहाय गंभीर की सहायक नदी है, इसका उद्गम राजस्थान से ही होता है। और एक पार्वती <clears throat> जो चंबल में मिलती है वो एमपी से आती है, जो राजस्थान और मध्य प्रदेश के मध्य में दो बार सीमा बनाती है। तो इन दोनों को ही आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे गंभीर नदी के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे? गंभीर नदी के बारे में बात करते हैं स्टूडेंट। तो देखिए स्टूडेंट, गंभीर नदी, इस नदी का उद्गम, इस नदी का उद्गम करौली जिले में, करौली जिले में हुरडा गांव की पहाड़ियों से होता है। हुरडा गांव की पहाड़ियों से होता है। तो स्टूडेंट सबसे पहले अपन को याद क्या रखना है कि गंभीर नदी का उद्गम कहाँ से होता है। तो गंभीर नदी जो स्टूडेंट ये है, इस गंभीर नदी का उद्गम करौली जिले के अंदर हुरडा गांव की पहाड़ियों से होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो इस नदी के बारे में ध्यान रखनी है, इस नदी पर इस नदी पर व इसकी पांच सहायक नदियों पर, पांच सहायक नदियों पर करौली जिले में, करौली जिले में मिट्टी का सबसे बड़ा बांध, मिट्टी का सबसे बड़ा बांध, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है स्टूडेंट, मिट्टी का सबसे बड़ा बांध पांचना बांध अमेरिका के सहयोग से बनाया गया है। अमेरिका के सहयोग से बनाया गया है। तो gambhir nadi के बारे में आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया स्टूडेंट ये कि gambhir nadi पर वह इसकी पांच सहायक नदियों पर करौली जिले में मिट्टी का सबसे बड़ा बांध पांचना बांध अमेरिका के सहयोग से बनाया गया है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो पांचना बांध किस जिले में है स्टूडेंट? करौली जिले में है। यह Rajasthan का मिट्टी का सबसे बड़ा बांध है और इसे किस देश के सहयोग से बनाया गया है? अमेरिका के सहयोग से बनाया गया है। और ये पांच सहायक नदियां कौन सी है, इनके नाम भी हमें याद होने चाहिए। अटा, भैंसावट, बरखेड़ा, अटा, भैंसावट, बरखेड़ा, माची और भद्रावती, माची और भद्रावती। तो स्टूडेंट ये पांच ना सहायक नदियां जो हैं, आप इसके नाम नोट कर लीजिए कि ये गंभीर की पांच सहायक नदियां हैं और एक सहायक नदी अपन और पढ़ेंगे पार्वती। तो इन पांच नदियों पर Rajasthan का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध पांचना बांध बनाया गया है अमेरिका के सहयोग से। तो ये आपको याद रखना है। करौली जिले से यह नदी, करौली जिले से यह नदी, जिले से यह नदी धौलपुर व भरतपुर में प्रवाहित होते हुए, धौलपुर व भरतपुर में प्रवाहित होते हुए उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में, उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में इटावा के समीप मैनपुरी में यमुना में मिल जाती है। मैनपुरी में यमुना में मिल जाती है। तो ये नदी भी कहाँ पर जाती है स्टूडेंट? इसका जो <clears throat> मिलन है वह भी यमुना से ही होता है, यानी कि ये यमुना में ही विलीन होती है। तो बंगाल की खाड़ी की ओर जाने वाले जो चार नदी तंत्र हैं, चंबल नदी तंत्र, बनास नदी तंत्र और बाणगंगा नदी तंत्र, चंबल नदी तंत्र, बनास नदी तंत्र, बाणगंगा नदी तंत्र और gambhir nadi तंत्र, इनमें से ये तीन नदी तंत्र हैं स्टूडेंट, चंबल, बाणगंगा और गंभीर, ये यमुना में मिलते हैं। किसमें मिलते हैं? यमुना में, ठीक है। और बनास जो है, बनास नदी तंत्र यानी कि बनास नदी किसमें मिलती है? चंबल में। लेकिन वर्तमान में बाणगंगा नदी भी यमुना में नहीं मिलती। तो देखा जाए तो चंबल और गंभीर ये दो नदी तंत्र ऐसे हैं जो यमुना में क्या है, विलीन होते हैं। यानी कि चंबल नदी जो है यमुना में मिलती है और gambhir nadi जो है वो यमुना में मिलती है। पहले बाणगंगा नदी भी यमुना में मिलती थी लेकिन वर्तमान में नहीं मिलती। तो अपन को ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। तो एक बार अपन gambhir nadi तंत्र को दोहरा लेते हैं स्टूडेंट कि इस नदी का उद्गम कहाँ पर होता है? करौली जिले में होता है। जबकि बाणगंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? जयपुर से। करौली जिले में हुरडा गांव की पहाड़ियों से होता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि इस नदी पर वह इसकी पांच सहायक नदियां, पांच सहायक नदियां कौन सी है स्टूडेंट? अटा, भैंसावट, बरखेड़ा, माची और भद्रावती पर Rajasthan का मिट्टी का सबसे बड़ा बांध पांचना बांध अमेरिका के सहयोग से बनाया गया है। और करौली जिले से यह नदी धौलपुर और भरतपुर में प्रवाहित होते हुए उत्तर प्रदेश के आगरा में इटावा के नज़दीक मैनपुरी में यमुना में मिल जाती है। तो बाणगंगा का प्रवाह भी तीन जिलों में है, जयपुर, दौसा, भरतपुर। और gambhir nadi का प्रवाह भी तीन जिलों में है, करौली, धौलपुर और भरतपुर। <clears throat> तो ये बाणगंगा नदी जो है यह भी तीन जिलों में बहती है, जयपुर, दौसा और भरतपुर। और जो gambhir nadi है वो भी करौली, धौलपुर और भरतपुर तीन जिलों में प्रवाहित होती है। अब हम इसकी एक सहायक नदी है स्टूडेंट पार्वती नदी, उसके बारे में भी पढ़ लेते हैं।
तो अब हम बात करते हैं पार्वती नदी। स्टूडेंट, एक तो ये ध्यान रखना है कि इस पार्वती नदी का जो उद्गम है यह Rajasthan में ही होता है। और एक पार्वती नदी अपन ने पढ़ी थी जो Rajasthan व मध्य प्रदेश के मध्य दो बार सीमा बनाती है, उसका उद्गम कहाँ से होता है? एमपी से होता है। तो इस नदी का जो उद्गम है स्टूडेंट, वो करौली जिले की, करौली जिले की उद्गम करौली जिले की सपोटरा तहसील, सपोटरा तहसील की, सपोटरा तहसील के छावरा गांव की पहाड़ियों से होता है। छावरा गांव की पहाड़ियों से होता है। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि इस नदी का उद्गम कहाँ से होता है? करौली जिले से ही होता है। यानी कि gambhir nadi का उद्गम भी करौली से होता है और गंभीर की जो सहायक नदी है पार्वती, इसका जो उद्गम है वो भी स्टूडेंट करौली जिले से ही होता है। इस नदी पर, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इस नदी पर धौलपुर जिले में, इस नदी पर धौलपुर जिले के अंगाई गांव में, अंगाई गांव में पार्वती बांध बनाया गया है। पार्वती बांध बनाया गया है। धौलपुर में यह नदी, धौलपुर में यह नदी राजाखेड़ा तहसील में, राजाखेड़ा तहसील में गंभीर में मिल जाती है, gambhir nadi में मिल जाती है। तो ये गंभीर की सहायक नदी हो गई स्टूडेंट। यह धौलपुर की राजाखेड़ा तहसील में किस में मिल जाती है? gambhir nadi में मिल जाती है। और धौलपुर के अंगाई गांव में इस पर कौन सा बांध बनाया गया है? पार्वती बांध बनाया गया है। और इसका उद्गम जो है सपोटरा तहसील की छावरा गांव की पहाड़ियों से होता है। तो स्टूडेंट अपन ने बाणगंगा नदी तंत्र और गंभीर नदी तंत्र में चार बांध देखे।
कौन कौन से स्टूडेंट? एक तो जमवा रामगढ़। जमवा रामगढ़ बांध कहाँ पर है? जमवा रामगढ़ बांध है जयपुर में। एक अपन ने देखा स्टूडेंट अजान बांध। अजान बांध के बारे में अपन ने पढ़ा। अजान बांध कहाँ पर है स्टूडेंट? भरतपुर में है और इससे घना पक्षी विहारण को, घना पक्षी अभ्यारण्य को जलापूर्ति की जाती है। और जमवा रामगढ़ से पहले जयपुर को की जाती थी, लेकिन वर्तमान में नहीं की जाती। उसके बाद अपन ने पढ़ा पांचना बांध। पांचना बांध जो है स्टूडेंट करौली जिले में है और ये Rajasthan का मिट्टी का सबसे बड़ा बांध है। और एक अपन ने पढ़ा पार्वती बांध। पार्वती बांध पार्वती नदी पर धौलपुर में है। तो ये चार बांध अपन ने पढ़े। इसमें से अजान बांध इंपॉर्टेंट हो गया स्टूडेंट और पांचना बांध भी इंपॉर्टेंट हो गया। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हुए हैं। और एक अपन ने पढ़ी स्टूडेंट बैराठ की सभ्यता। बैराठ की सभ्यता बाणगंगा नदी के किनारे विकसित हुई। कहाँ पर? जयपुर जिले के अंदर विकसित हुई। तो इसका रिवीजन भी अपन हाथों हाथ ही कर रहे हैं स्टूडेंट, तो ध्यान रखिएगा बैराठ की सभ्यता कहाँ पर विकसित हुई? जयपुर जिले में विकसित हुई, ठीक है ना। उसके बाद बाणगंगा नदी को अर्जुन की गंगा, अर्जुन की गंगा व रुंडित नदी के नाम से जाना जाता है। किस नदी के नाम से? रुंडित नदी के नाम से जाना जाता है। तो स्टूडेंट ये जो चीज़ें हैं ये बाणगंगा नदी तंत्र और गंभीर नदी तंत्र की इम्पॉर्टेंट बातें हैं, ये आपको याद रखनी है। और स्टूडेंट यहाँ पर हमारा जो बंगाल की खाड़ी की ओर जाने वाली नदियाँ हैं, यहाँ पर हमारी बंगाल की खाड़ी की ओर जाने वाली जो नदियाँ हैं वो वाला जो टॉपिक है ये फिनिश हो गया है। अब हम नेक्स्ट वीडियो से पढ़ेंगे अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली नदियों के बारे में। बंगाल की खाड़ी की ओर जल ले जाने वाली नदियां जो थी उनको अपन ने चार नदी तंत्रों के अंदर विभाजित करके समझ लिया और जो हमारा बाणगंगा नदी तंत्र और गंभीर नदी तंत्र बचा था वो हमने इस वीडियो में कवर कर लिया और उससे रिलेटेड इम्पॉर्टेंट बातें भी अपन ने समझ ली। अब हम नेक्स्ट वीडियो से पढ़ेंगे अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली नदियों के बारे में स्टूडेंट। तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thank you very much.